जी अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Pakistan Stock Native. उम्मीद है कि आप तमाम दोस्त खैरियत से होंगे और आज का दिन भी trading के हवाले से अच्छा गुजरा होगा। यार जिन दोस्तों ने आ, हमारा चैनल जो है वो सब्सक्राइब कर रखा है आ, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। माशाल्लाह से हमारे जो है वो चार हज़ार तीन सौ दस के करीब जो है वो सब्सक्राइबर हो चुके हैं। मेहरबानी है यार आप लोगों की। चलते हैं आगे, देखते हैं कि आज मार्केट ने जो हमें रेड मूव दी है वो कहाँ तक हो सकती है और मज़ीद उसमें जो है वो क्या क्या चीज़ें मुमकिनात में से हैं, उनका भी इंशाल्लाह ज़िक्र करने की कोशिश करेंगे। आज यार मैं न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा ढूंढने की कोशिश करता रहा हूँ, मुझे कोई अच्छी न्यूज़ मिली नहीं, हर जगह से बुरी की बुरी न्यूज़ मिल रही थी, तो मैंने फिर बहरहाल उनका जो है वो कुछ नहीं लिया। ड्यूरिंग द वीडियो जो है वो हम वैसे ही कुछ थोड़ा बात कर लेंगे आज, उसके ऊपर कुछ स्पेसिफिक हम बात नहीं करेंगे। आज जो है जी यार कल कुछ दोस्तों ने मुझसे ये कहा जी कि जिस वक्त मार्केट डाउनवर्ड में होती है तो आप उसमें माशाल्लाह ना कहा करें। यार देखिए बात ये है कि एक वक्त में एक चीज़ जो है वो किसी के लिए नुकसानदेह होती है और उसी वक्त में उसी वक्त में लम्हा मौजूद के अंदर वो चीज़ जो है वो किसी के लिए फ़ायदेमंद होती है। लिहाजा मार्केट ऊपर जाए फिर भी हम कहते हैं जी माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, और जब डाउन जाती है तो फिर भी हम माशाल्लाह कहते हैं। उसकी रीज़न ये है कि जिन लोगों ने नई बाइंग करनी है उनके लिए अच्छे लेवल्स आ रहे हैं, तो लिहाजा उनके पॉइंट ऑफ व्यू से तो माशाल्लाह कहना बनता है, ठीक है ना। तो आज फिर भी आज भी हम ये कहेंगे कि माशाल्लाह से मार्केट ने ढाई सौ पॉइंट्स जो है वो निकाले हैं और मार्केट बड़ी तेज़ी के साथ पैंतालीस हज़ार की तरफ रवां दवां है। आपको याद होगा कि कल भी वीडियो में हम इस बात के ऊपर जिक्र कर रहे थे और उसमें हमने ये बात की थी कि इस वक्त जो मार्केट की सिचुएशन है वहाँ पर मैंने ये भी जिक्र किया था कि काफ़ी हद तक जो है इस मार्केट से अगर कुछ ज़्यादा समझ में ना आए तो मार्केट से थोड़ा दूर रहना चाहिए, क्योंकि इस वक्त जिस तरीके से मार्केट बिहेव कर रही है यहाँ पर शॉर्ट सेल भी नहीं बनता। ये कल हमने बात की थी। तो आज भी उसी यही सिचुएशन है कि मार्केट थोड़ी सी अनप्रडिक्टेबल हो चुकी है। आ, उसके पीछे काफ़ी सारे जो हैं वो मुहर्रकात हैं, जिनमें से चंद एक ऐसे हैं कि हमारे जो इस वक्त मौजूदा गवर्नमेंट है उनमें काफ़ी ज़्यादा मामलात जो हैं वो ख़राब होते हुए नज़र आ रहे हैं इस मंथ के अंदर।
उसमें से एक दो चीज़ों का मैं ज़िक्र करूंगा। देखिए, वो सिर्फ इसलिए क्योंकि हमारी मार्केट का इसके साथ डायरेक्टली ताल्लुक है और मार्केट जो है वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव बिजनेस है। जिस तरह मैंने एक बार पहले भी जिक्र किया था कि मार्केट जो है ये छुई मुई के पत्ते की तरह होती है, हाथ लगाने से मुरझा जाती है। तो इस तरह से ये मुख्तलिफ़ किस्म की जो ख़बरें हैं उसका बहुत जल्दी असर जो है वो मार्केट के ऊपर होता है, चाहे वो पॉजिटिव हो या नेगेटिव। पॉजिटिव का असर हो या ना हो, नेगेटिव का ज़रूर होता है। उसमें कुछ जो है, एक तो इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो फॉरेन फंडिंग केस है वो समझ लीजिए कि आखिरी मराहिल में दाखिल हो चुका है। आ, दूसरी चीज़ ये है कि धरने शरने के मामलात भी चल रहे हैं। तीसरी चीज़ ये है डॉलर की प्राइस थोड़ी सी मज़ीद जो है वो ऊपर ऊपर चले गई है। चौथी चीज़ ये है पेट्रोल प्राइसेस की आ, में जो इजाफ़ा हुआ है उसकी वजह से हमारी जो महंगाई का एक तूफ़ान जो है वो बरपा हो गया है। इसकी वजह से भी जो हमारी मौजूदा गवर्नमेंट है उसको काफ़ी चीज़ों का सामना करना पड़ेगा। तो ये जब हम सारी चीज़ों को एक एक करके इकट्ठा करते हैं तो ये सामने जो जवाब आता है वो ये आता है कि हालात वाह ही ख़राब हैं। वाह समझते हैं ना, जो दोस्त अब आप पंजाबी नहीं समझते उनसे माजरत। वाह का मतलब होता है कि हालात काफ़ी ख़राब हैं। अब ये थोड़ी सी बातें मैंने, थोड़ी सी तमहीद जो है वो मैंने शुरू में बांध दी है, इसलिए कि न्यूज़ स्पेसिफिक हम डिस्कस नहीं कर रहे। आगे चलते हैं जी, और ऑल शेयर में से निकले हैं एक सौ पैंसठ पॉइंट, राइट। के एम आई थर्टी में से आज पाँच सौ पच्चीस पॉइंट निकले हैं। देखिए के एम आई थर्टी में से कोई दो चार कंपनीज देख लें। चलते हैं आगे, आगे चलते हैं जी और देखते हैं सर्किट ब्रेकर क्या कहता है। ढाई सौ पॉइंट्स मार्केट ने निकाले हैं और सर्किट ब्रेकर जो है उसकी सिचुएशन राइट। चलें, छह कंपनीज आज भी अपर कैप हैं, लेकिन चूंकि हमारी इसमें से कोई कंपनी नहीं है इसलिए हमें क्या। लोअर कैप की बात करते हैं तो इसमें आ, भी इसमें सात कंपनीज हैं, उसमें छः हैं, लेकिन इसमें भी कोई काबिल ज़िक्र जो है वो हमें कंपनी नज़र नहीं आ रही, क्योंकि मार्केट में वॉल्यूम ही नहीं है यार। बीस बीस के वॉल्यूम के साथ चीज़ें जो है वो लोअर कैप हो रही हैं। चार सौ का वॉल्यूम दो हज़ार, पाँच हज़ार पाँच सौ, चार सौ, ज़ीरो, पाँच हज़ार आठ सौ, तो कुछ भी नहीं है, इंटरेस्ट नहीं है सरमायादार का। उसकी वजह यह है कि देखिए बिजनेसमैन जो होता है ना वो बड़ा डरपोक होता है। डरपोक इस हवाले से नहीं मैं कह रहा, फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से बात कर रहा हूँ। तो वो बड़ा ना वो क्या कहते हैं, छांक छांक फटक कर जो है ना वो पाँव रखता है। तो इसलिए वो थोड़ा सा डरा हुआ है और मार्केट से थोड़ा दूर है कि ये जो दंगल हो रहा है इसका कोई नतीजा निकल आए, देन वो अपना पैसा जो है वो मार्केट में डाले। लेकिन हर बंदे की अपनी स्ट्रेटजी है। हमारी तरफ से जो है वो बड़ी नपी तुकी नपी तुली जिसको कहते हैं ना बाइंग, वो रिकमेंडेड है। आज भी मैंने काफ़ी शेयर्स रिकमेंड किए थे और उसमें से ज़्यादातर शेयर्स वही थे जो मैं पहले रिकमेंड कर चुका था, उनके कुछ लेवल्स वगैरह मैंने जो है वो शेयर किए हैं अपने दोस्तों के साथ कि वहाँ पर आप इसकी बाइंग फरमाइए, किसी भी दिन मार्किंग छलांग मार के 500 पॉइंट्स ऊपर हो जाएगी। चलते हैं आगे। आगे जो है वो है जनाब ग्राफिकल व्यू में technology, commercial banks, power generation के के इलेक्ट्रिक की वजह से होगा, food, textile, refineries, miscellaneous, engineering, top ten symbols में देखते हैं, कुछ भी नहीं है। आप देखें ना, ये दो रुपए का शेयर है ये वर्ड कॉल और वॉल्यूम सिर्फ पंद्रह मिलियन का है। और अगर हम बीओपी या जीजीएल या टीपीएल की बात करें तो सिर्फ पाँच मिलियन का वॉल्यूम है। तो मार्केट में सर वॉल्यूम नहीं है, डरा हुआ है हमारा सरमायादार। अब आपने ये फैसला करना है कि मुल्क के इन हालात को मद्देनज़र रखते हुए आपने क्या करना है। क्या आपने चंद मखसूस शेयर्स में सरमायाकारी करनी है या मार्केट से बाहर रहना है। मेरा ज़ाती तौर पर यह ख्याल है कि आपके पास फ़र्ज़ कीजिए अगर एक लाख है तो मेरा ख्याल ये है कि पच्चीस तीस हज़ार रुपये की बाइंग होनी चाहिए और उसको वक्त के साथ साथ टॉप अप करना चाहिए। जिस तरह आप आ, अपने मोबाइल का टॉप अप करते हैं ना, इस तरह से इसका भी टॉप अप होना चाहिए। आगे चलते हैं जी और देखते हैं आज की कैंडल को। आज की कैंडल क्या कहती है? आज की कैंडल जो है वो ये कहती है कि सर हालात बड़े ख़राब हैं और मार्केट जो है वो एग्जैक्टली पैंतालीस हज़ार तीन सौ छत्तीस से भी नीचे गई, जो तकरीबन कोई पैंतालीस हज़ार दो सौ पचास का लेवल बनता है। दो ढाई सौ पॉइंट्स की और बात है और मार्केट फिशों करके आपको पैंतालीस हज़ार पर मिल सकती है। यहाँ पर जो है एक अपॉर्चुनिटी जनरेट हो रही है, आप उसका फ़ायदा उठाइए। आगे चलते हैं और देखते हैं कि आरएसआई क्या कहता है। देखें आरएसआई जो है वो नेगेटिविटी का शिकार हुआ नहीं बल्कि हो चुका है। अब इसका जो प्रीवियस लेवल बनता है जहां से हम इसको सपोर्ट इसकी ढूंढ सकते हैं आरएसआई की, वो है 46.73, सैंतालीस ही कर लें। अगर मार्केट जो है वो सैंतालीस या छियालीस से के दरमियान से बाउंस बैक नहीं लेती, क्योंकि ये ज़ाती तौर पर अगर आप देखें ना, मैं जो अपनी ज़ातियात के हवाले से बात कर रहा हूँ आरएसआई के पॉइंट ऑफ व्यू से, क्योंकि काफ़ी सारे दोस्त जो हैं वो आरएसआई पे काम करते हैं, तो उनके लिए ये बात हो रही है, हम इसके ऊपर काम नहीं करते। तो ये मैंने कलर चेंज कर दिया है। अब आप अगर ये जायज़ा लीजिए तो आपको ये नज़र आएगा कि मार्केट यहाँ पर टकराई माजी करीब के अंदर और यहाँ से मार्केट ने बाउंस बैक लिया। उससे पीछे जाएं तब भी मार्केट ने इस पॉइंट से दूसरी बार बाउंस बैक लिया। इससे पीछे जाएं तो ये मार्केट की रेजिस्टेंस भी है लेवल। उससे पीछे जाएं तो वहां से भी मार्केट जो है वो रिवर्स हुई, बाउंस बैक हुई। उससे पीछे जाएं तो वहां से भी हुई। अब मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अगर आप गुज़िश्ता कुछ अरसे का जायज़ा लें तो आरएसआई के पॉइंट ऑफ व्यू से मार्केट जो है, ये बात है जी 15/10/2021 की बात हो रही है। 15/10/2021, अक्टूबर 2021, यानी कि अगर आप गुज़िश्ता तकरीबन तकरीबन कोई छः महीने का अगर आप आरएसआई का स्ट्रक्चर देखते हैं तो वहां से आपको ये पता चलता है कि आरएसआई का जो 46 का लेवल है ये ना सिर्फ कि एक अच्छी सपोर्ट है बल्कि एक अच्छी रेजिस्टेंस भी है। लिहाजा उम्मीद की जा सकती है कि मार्केट यहां से जिस तरह माजी करीब के अंदर और माजी बईद के अंदर जो है यहां से रिवर्स ले चुकी है, बाउंस बैक कर चुकी है, तो चांसेस हैं कि मार्केट इस बार भी यहां से बाउंस बैक करे। I repeat my words again, I'm just talking about the people who just following the RSI. I'm not talking about the person who's using the other kinds of the indicators. ठीक है ना, थोड़ी सी अंग्रेजी भी मार दी है, आप समझ जाइएगा। चलते हैं जी आगे और बात है करते हैं जी मैकडी की। अब मैकडी साहब जो हैं वो ये कह रहे हैं कि मार्केट के अंदर ये बढ़ता हुआ जो नेगेटिविटी का मोमेंटम है, आने दिनों आने वाले दिनों में इसमें मजीद तेजी हो सकती है। अब ये देखिए दोनों में फ़र्क है। आरएसआई में हमें एक उम्मीद नज़र आ रही है कि मार्केट वहां से बाउंस बैक करेगी, जबकि मैकडी साहब ये कह रहे हैं कि पीछे पीछे हो जाओ और मार्केट के करीब भी आने की ज़रूरत नहीं है। लिहाजा आप दोस्त अब आप अपना फैसला फरमाइए कि आपने क्या करना है। एक बार फिर जो है वो आखिर पर मैं ये बताता चलूँ कि कुछ दोस्तों ने पूछा था दोबारा से फिर कि जी आपका दूसरा चैनल क्या है। ये सर यूट्यूब के सर्च पे जाएंगे, वहाँ पे आप लिखेंगे Iftekhar Wasfi, I F T E K H A R और W A S F I, तो वहाँ पर जो है वो ये हमारा चैनल आपके सामने आ जाएगा, जहाँ पर अभी सिर्फ और सिर्फ <laughs> पिचासी सब्सक्राइबर आपको नज़र आ रहे हैं। और उसकी एक रीज़न जो है वो ये है कि सर चार महीने हो गए उसके ऊपर हमने वीडियो कोई नहीं अपलोड की। तो आप जो है इसको सब्सक्राइब कर लें इंशाअल्लाह ताला बहुत जल्द जो है इसके ऊपर भी आपको डेली वीडियोस जो हैं वो देखने को मिला करेंगी मुख्तलिफ टॉपिक्स के ऊपर, जो कि अक्सर मैं छोटी छोटी सी बातें जो हैं वो अपनी stock market की वीडियो में कर जाता हूँ, वो यहाँ पर हम डिटेल से करेंगे, तफसील से बात होगी। होगा वो भी कोई थोड़ा सा गपशप टाइप ही, उसमें कुछ ज़्यादा प्रोफेशनलिज्म झाड़ने का चूँकि हमें इजाज़त नहीं है, तो इसलिए हमारी तरफ से कुछ ज़्यादा प्रोफेशनलिज्म नहीं झाड़ा जाएगा उसमें भी, लेकिन हम उसमें काफ़ी चीज़ों के ऊपर बात करेंगे इंशाअल्लाह बहुत जल्द। जब ये जल्द का लफ्ज़ इस्तेमाल हो रहा है तो इसका मतलब यह है कि आने वाले वीक में भी शायद ये काम शुरू हो जाए। बस जी, आप तमाम दोस्तों का बहुत शुक्रिया, खुश रहें, आबाद रहें। आखिर में सिर्फ इतना कहना चाहूँगा कि मैंने मुझे हमारे उस्ताद साहब एक बात कहा करते हैं जो पहले मेरी समझ में नहीं आती थी, ये इंशाअल्लाह इसके ऊपर तफसील से बात भी करेंगे किसी दिन। वो अक्सर मुझे अक्सर कहा करते हैं कि दोस्तों से कि हम मतलब जितने भी दोस्त वहाँ पर मौजूद होते हैं कि यार आप लोग ना कभी-कभी अपने इलाके से बाहर ज़रूर जाया करें। अच्छा, हमें ये बात समझ में नहीं आती थी कि यार इसकी क्या रीज़न है। वो कहते थे अगर पैसे हैं, थोड़े पैसे हैं, तो फ़र्ज़ कीजिए कि अगर आप सियालकोट में रहते हैं तो कभी-कभी जो है वो लाहौर का चक्कर ज़रूर लगा लिया करें। अगर आप लाहौर रहते हैं तो कराची का चक्कर ज़रूर लगा लिया करें। अगर आप कराची में रहते हैं तो दो घंटे की, मेरा ख्याल शायद डेढ़ घंटे की फ़्लाइट के ऊपर दुबई है, वहाँ का चक्कर लगा लें। मतलब उनके कहने का वो ये कहा करते हैं कि यार अपने इलाके से दूसरी जगह का चक्कर ज़रूर लगाया करें, इससे इंसान को सीखने में बहुत कुछ जो है वो सीखने में को बहुत कुछ मिलता है। हमें खैर हम काफ़ी अर्सा तक तो इस बात के ऊपर कुछ गौर नहीं किया हमने, लेकिन जब मैंने अपनी ज़िंदगी के चौदह साल लगातार इंग्लैंड में गुजारे और उसके बाद ये सबसे लंबा टूर जो था वो मेरा ये पाकिस्तान का रिसेंटली था, तो फिर काफ़ी ज़्यादा कुछ जो बहुत कुछ जो है वो वाक़यतन मेरे सामने आया कि यार बात सौ फ़ीसद दुरुस्त है कि कभी-कभी घर से बाहर निकलना चाहिए, अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी से निकलें, कभी-कभी टाइम वक्त ज़रूर निकाला करें ताकि आपको ये पता चले कि आप कहाँ खड़े हैं और दुनिया कहाँ पहुँच चुकी है। खैर, फिर कभी बात करेंगे मज़ीद तफसील के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।